कि नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चल पर अम्रिस्तर दिहात पुलिस ने सीमावर्ती शेत्रों में चोरी की लगजरी गाड़ियां बेचने वाले चार लोगों को किया काबू 15 लगजरी गाड़ियां की बरामत बठिंडा के सिवल अस्पताल स्थित नशा छड़ाओ के इंद्र से छे मरीज हुए फरा प्रशाशन ने पुलिस में दर्ज करवाई रिपोर्ट बठिंडा नगर निगम ने दुकानों का किराया वर टैक्स ना देने वालों पर कसा शिकंजा दो दुकानों को किया सी अर अब हल चल विस्तार से पंजाब के सीमा वरती शेत्रों में चोरी की लगजरी गाडियां बेचने के मामले बढ़ते ही जा रहे हैं जिस पर कारेवाही करते हुए अमरिस्तर दिहाद की पुलिस ने 15 लगजरी गाडियों सहत 4 लोगों को काबू करने में सफलता हासिल की है इस समंद में जानकारी देते हुए पुलिस की जांच अधिकारी जस्वंत कौर ने बताया कि अमरिस्तर दिहाद पुलिस ने 4 रोपियों को काबू किया है जो की पंजाब, हर्याना, दिल्ली और यूपी में से लगजरी गाडियां चोरी कर पंजाब की सीमावर्ती शेत्रों में बेचते थे उन्होंने पताया कि इस गिरों के दोस्त दस्यम, मास्टर, चाबी और इलेक्ट्रोनिक्स उपकरनों का इस्तेमाल कर गाड़ी चोरी करते थे और गाड़ी पर फर्जी नंबर प्लेट्स और दस्तावेज बना कर उन्हें बेचते थे जिस व्यक्ति को यह कार बेचते थे उसे यह कहते थे कि यह गाड़ी लोन डिफाल्टर की है उन्होंने बताया कि अमरिस्तर महता पुलिस ने अलग-लग राज्चियों के व्यक्तियों की पहचान कर चार व्यक्तियों को ग्रिफतार किया है पकड़े गए अरोपियों की पहचान निशान सिंग, और्फ मिंटू, हर्पिज सिंग और्फ हनी, कश्मीर पाल और्फ बपी, अवतार सिंग और्फ सन्नी के तौर पर हुई है फिलहाल पुलिस ने सभी अरोपियों पर मामला दर्ज कर आगे की पूछताच शुरू कर दी है, जिससे और भी कई कुलासे होने की संभावना है अमरिसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट अवाइब देजिए अवाई जडियां के टीमा त्यार किती है उन्हादे विचासी एक बंदे नू जड़ा ना पी और नू गरिफतार किता उन्हादी पोश्विश्व दर्म्यान उन्हान ने जड़े पांच गरोव दा जड़ा हैगा सी गाउना दा चोरी करन दा जिसिया ते दर म्यान ही उन्हादी पोश्विश्व देजिए वेच अन्हान ने एक जड़ा के अवतार सेंग और बभी नू सनी नू गरिफतार किता उदे कुड़ों जड़ा सामाज सी का चोरी दा उदे को बेचे आ गया सी गाउन्हादी जड़ा जड़े नो जड़े पाई ते उ बढ़ा जेडा गरोव और अवतार सेंग उर्प सनी देराही सामने आया जेदे विच के एक जेडा साथा और जेडा सीगा बभी सीगा कश्मीर पाल सेंग बभी उन्हों सी अमसा तो घ्रिफतार किता ते इना दे जेडा सानू बखरीय बखरीय जगा तो 15 गडिया जेडिया अ बठिंडा के सिवल अस्पताल में स्थित नशा छोडाओ केंद्र से छे मरीज दूसरी मंजिल के कमरे का दर्वाजा तोड़ कर फरार हो गए यह सभी नशे का सेवन करते थे और इनके पारिवारिक सदस्यों की और से इन्हें यहां इलाज के लिए बर्ती करवाया गया था मिली जानकारी के मुताबिक फरार हुए सभी नशेडी युवक अपने घर पहुंच गए हैं फिल कई नशेडी खिड़की और ग्रिल को तोड़ कर फरार हो चुके हैं हलांकि सुरक्षा के लिए प्रवंद को द्वारा पुलिस करमचारी तैनात किये गए हैं और मरीजों की देखबाल के लिए स्टाफ भी तैनात है इस मौके पर सिवल अस्पताल के डॉक्टर आरुन बां जाता यहां दाखिल होने वाले मरीज के लिए परिवार का एक सदस्य का होना जरूरी है तब ही जाकर उक्त मरीज को दाखिल किया जाता है पठिंडा से हल्चल के लिए नरेश कुमार की रिपोर्ट पिछो के शिरारती अंवह थाइर है वहाजके जाए रिए लगये करने जाहिए परइसी तामी चिज लेंड़ी चुटी लागे चलाए प्यों सरकार्दा नुकसान करते लाई न करते है वह भी एक्त टुटज ने एंग पाड़जा तुट गजहए तुब दुटवाजए र बठिंडा नगर निकम की दुकानों का किराया और टेक्स ना चुकाने वाले साफधान हो जाएं क्योंकि ऐसे लोगों पर नगर निकम शिकंजा कस रहा है नगर निकम की टीम ऐसे डिफाल्टरों की लिस्ट लेकर निकल रही है इस दोरान टीम अपने साथ ताला सील करने वाली मोहर और लाल कपड़ा भी लेकर चलती है ताकि किराया और टेक्स ना चुक कर दिया है इन दुकानों का लगबग 13 लाक रुपए बकाया था डिफाल्टरों पर सक्त हुई नगर टीम की एक सब्ता में दूसरी बड़ी कारेवाही है इससे पहले भी दो दुकानों को सील किया गया था नगर निकम द्वारा किराये पर दी गई दुकानों में से लगब नीगम कारेवाही कर इन दुकानों को सील कर रहा है बठेंडा से हल्चल के लिए नरेश कुमार की रिपोर्ट नौ अमर्दीप संगेल सकत्तर नगर निकम बठेंडा आज असी एथे फायर बर गेड़ी बैक साइड ते जड़ी मार्केट आ एदे विच दो साथे जड़े क् देती है वो डफाल्टर सी एकवाल साथे आठ लख तो थोड़ी ज़्यादा है गी या राकम पैंडेंडी एकवाल साथे चार लख तो थोड़ी ज़्यादा है थे इना नों नोटस देते परस्नली रिक्वेस्ट भी किती बट इना ने पेह नहीं किता तो अजे दोने अजे आप गाया शाल जादा एक दकान विद अटीरियल से इलकिती है तो दूसरी दकान दे जंदा लग गया थी खुदा मालक नी सी ओड़ी नहीं किती है नहीं होड़ी लिस्ट बनी होई है जी स्टेप बाइस पासी वो सारे आँ ते कारवाई करांगे और मेरी योना नों देश की सेवा करते सिमाओं पर नौजवान शहीद हो रहे हैं जिसके तहत नाभा ब्लॉक के गाउं मंगेवाल का रहना वाला तीस वर्षिये जस्वंत सिंग जोकी फौज में नायक के पदपर तैना था गदिनों जम्मों में ड्यूटी के दौरान दिल का दोरा पढ़ने क कारणवेश वहां शहीद हो गया शहीद जस्वंत सिंग अपने पीछे बुजुर्ग माबाप पतनी और एक पांच वर्ष का बेटा छोड़ गया है जैसे ही शहीद की पार्थिव दे उसके घर पहुंची तो परिवार पर दुखों का पहार तूट पड़ा क्यूंकि सिवार की या कमी कभी पूरी नहीं हो सकती वहीं इस मौके पर जम्मू से शहीद का पार्थिव शरीर लेकर पहुंचे आर्मी के सुब्वेदार परमजीत सिंग ने बताया कि जस्वंत सिंग की ड्यूटी जम्मू में थी और अचानक दिल का दौरा पढ़ने के कारण उसकी कारण सिंगा परमजीत आर्म ने साटे अधार में रुटी जसंगा दिल दौरी को यहां अधार आकदा उंता मुंचे यहां दिल के कि अरे भून पर ठोली की आए तो यहां और आता दो खूद्ध आए अधार पंधर टूल में जुटी जो करहां है दे नारिए नारल जिना करें फटेंगा थोड़ा जोड़ा भालम हागी चीज बन साथ को है पुरा हो गया घ।टामोरा आपक है परेला दो साल नेहल दागत खाया यह तो है यह जिसे है बार फुसी चाट काई सिऊ है या मैं साथ ती। म्ममी साथ ती का यो बेटा मिन आ गिया। और मेरा नाम इजजर सेंगा. इन जी एजिनी त अड़िकारों थे तो ठीदार दी आवरे मेरे भ्रवाए है. जफञता सिंगी थो यो जगता आज आर सिंगो उसमी ते लिए एनाडِ से जम्मू. एंतबार नो हेड़ ड्यूटी गए नहीं स्वेरे पंजबजीवरों चाड़के तो फातिगाट साथ तो तो ट्रेन भाई हो तो दपायरता का पहुंच गए जी ए उना ती परसों जी कना शाम नो ते डेथ होगी जी हार्ट अटेक हो गया तो अना आया जी उना दा परशाशन जीए लेकर आया हरा है और हम ग्लेंस ते बेंच उनकार लेकरा आ रहर तो दुख हो और वारत दुख यजी तेकनीक उमर से पहले हो तीक साल दियो थी झायले चोर्जी 앞रो जैजी हो म बच्चे मान जी कि शोटा बच्चा है जी तेन साथे तेन साल लागी तो नबा हलके दे पंड मांगे बाल दा नौजवान सी एड़ा देश दी राखी लिए अपने जम्मु किसमीर बाटर से जोटी दे रहा थी तो दी दोर दरान जोटी प्राफ्त करिया ती असी बड़े जेन्देगी जोनिया थी एडेश दे शरद्दा थी अपने जना काथरे दे विच पाके जडे करवानिया दे रहे थे सानुन इस साथे हमें समार है परवार जोड़ी बड़ी दुख होंदा जोटो नौजवाना कर दे बिच चल यहां ते बहुत दुख होंदा थी इस तो ब इसे साड closely ह acces high attitude हा और या कि हजा जैन लिए अुछ निंक चे लिए दिए ओज्टार्ज़ एक्रप Пока ओड़ा मुख्यमंत्री भगवंत मान के नेत्रित्व वाली परदेश सरकार की और से खेलों को प्रत्साहित करने हेतु करवाई जा रही खेड़ना वतन पंजाबियां के जिलास तर मुकाबले जो शेवम उत्सा के साथ संबन हुए इस अफसर पर डिविजनल कमिशनर फरीद कोड चंदर गेन ने मुख्यतिती के तौर पर शामिल होकर विजेता एवम होनहार खिलाडियों को सेटिफिकेट देकर वा मैडल पहना कर सम्मानित किया उन्होंने खेलनों पड़ो और पड़ाओ तथा पंजाब को आगे ले आओ का नारा देते हुए इस दोरान भुच्चो मंडी के विधायक जगसीर सिंग ट्रेडवे के परदेश परधान अनिल्ठाकुर जिला योजना कमेटी के चेर्मेन अमरितलाल अगरवाल भी उपस्तित रहे बीसी शौकत अहमद ने अपने संबोधन में कहा कि 12 सितंबर से शुरू हुई जिलास्तर ये खेलों में जिले के करीब 23,000 खिलाडियों ने अपनी प्रतिबा के जोहर दिखाए उन्होंने जिलास्तर पर विजेता खिलाडियों को बदाई दी और राज्य स्तर पर खेल मुकाबलों में शान्दार प्रदर्शन के लिए शुब कामनाई भी दी इस अफसर पर कई प्रशासनिक उच्चादिकारी भी मौजूद रहे बठिंडा से हलचल के लिए नरेश कुमार की रिपोर्ट सचकंड श्री दर्बार साहिब जहां हर वरक का व्यक्ति अखंड पाट साहिब करवा कर अपने जीवन को सफल बनाना चाहता है वहीं सचकंड श्री दर्बार साहिब के अंदर अखंड पाठी अपने तनख्वा और अन्य जरूरतों को लेकर शिरोमणी कमेटी के खिलाफ मोर्चा कोल कर बैट कर गए हैं जिसके चलते तेजा सिंग समुद्री हाल के बाहर पाठी सिंगों और राग्गी सिंगों की और से शिरोमणी कमेटी के खिलाफ पर दर्शन किया गया उन्होंने कहा कि जब तक उनकी ये मांगे नहीं माननी जाती तब तक वे इसी तरह संगर्श जारी रखेंगे वहीं दूसरी तरफ शिरोमणी कमेटी के अधिकारियों का कहना है कि उन्हें बिना वज़े जान बूज कर परिशान किया जा रहा है अमरिसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट मर्णा बनकी मांगे तलंकर प बोगवें मेडीकल-मेडीकल खोर्ण्स मेडीकल खोर्ण्स वें जेरी जमा स्क्योर्टी यो ऑफटी होवे जहां जड़ी वद्धू अखनपड़ी सिंगा दी पर तीकिती जांदी हो बांदोवे जड़ी इत्थे चलो इत्थे जिननी मर्जी पर तीओ इत्थे बहुत वट आजारा है गुरुकर्दा बहुत वट असमुंदरे है इत्थे सरजंदा है जोते अखनपड़ी सिंगा दे किसे दे चार ती पांज़ शे अखनपड़ी सिंगे जया है जोड़ा पहला होई है पर अजे भी अधकार जड़े ना जोड़ा पहला होई है पहला में जिम्मेवारी साधे सकतर साहवाने प्रताव सिंग उनना ने लई सी अगास्त दे वेचे जड़ी अग्याक्तिव दी मीटेंगों इस रूमनी गुर्दर परवंद कमेटी दी ओधे वेचे मसले आल करते ते जान को भी होगी और फेर वी तरीक कोई मसला नी हाल होया अज भी असी अना दे काल वी असी अना तरले का कर रहा है पी अखंड़ पड़ सिंगा दे जड़े आज जे नहीं कोई मसला लकार दी कालनूं फेर जमें दो जार्स तारां दे वेचे इनना नहीं कहा है कि साथे दो अखंड़ पाड़ से जड़े इनना नहीं से रांब कीते ओ फिर हो सगता सी सला करके जड़े कालनूं फेर असी अकाल तक साब वाक वाक जगाते भी आड़े सिंगा दे से टोटल पन्यावद वेच सब कमेटियां बनियां असी फिर मजबूर मजबूरी बासों के सानु मजबूर कर रहे हैं असी आपनी खोद करना चाहूं दे तानू पधा कोई भी जड़ा दाका दम चक्कन वास्ते बड़ा सोचना पहिंदाया पर इनना सानु इनना मजबूर कीता सानु स्वेर दे सारे सेंग पुखन पाने बैठेया जी किसे अजे इनना सार नहीं हो गया मारी जी गालो हिया ओवी एदे कोई डिया नहीं ना किती नहीं जवें गोंगलों तो मिटी चार्ण वाली गाले या पर साथे सेंग जड़े हो डटे हो कहीं दे सानु किसे भी मुश्कल दा समना करना पर गाई जड़ा जड़ा मसला ही बहुत सिद्धा पर्दान साह अनुत कहा रहा है को वी नहीं कर रहा है कदि साब कमेटी ना थी सब कमेटी दा बना हुंधा मतल्हों धूब तब ही काम ठंडे बस्ते पाउना पी किसा दे सब्हार नहीं जड़ाए जड़े और 175 00 August और्हारी बांको ज़ unto हाई कार्याओ कि डिया पर्दान-साहब करने नि आज भी जड़ी गाले आज भी एजिटेशन हो रही है तब परदान साव नो ए तुरूंता देश जारी करना जाएदाए पिस सो रुपिया पेटादा आजी बादा लागू करता है बाकी साथ नो टायम देदाए पिस अगले जड़ा वो मुद्धा कदों बचारे जाओगा ताँ के ए जड़ा अगले बने बाद नावाद सके मेरी सकतर साव ना गालो आईया पर सकतर साव दे अत्वासी कुछ नीगा जिन्दों जो देश जारी है हुगा होई होगे करेगा अगला स्टेप विखो न सिंगा दे नाल मिलके आप बहुत बद्धी अजडी केशन हो सकती है दे पिशे ताह एसनु मैं चाउना मापी एथोती कर नाज ले आया जावे इनु आजी इनु मलो सिंगा ना बचार करके सारा खैंसला लाराना चाहीजा एप जरूरी बेंतिया पि इनु जरूरी तो आड़िवासनियां करनाने ना जो जो बूर कंट्राउल करना चाहीजा वाहे कुर ज जिका खाल सावाए गुडिक जिश्चकन श्रीह मंतर साव नार स्वंदत जड़े खंड़े खंड़ पठी से करीं इनना वलों आज मुझी जी गालते तरनाल आया गया इनना वलों यह मैंगे सी यो मेरे ना से डिसकास कीती है नाने कि सब्सक्राइब नवे खंड़ पठी ज जो ट्रीहा रर्ना गीते जान ले टो ख्रहिंतसरी आज मेंगे सब्सक्राइब नुिसम्ट ना केसा कीति ह। मैं जरूं क्या दियू इफेला आल नवे खांड़ पाठी के डियो हाजना कीते जान इनी गलतों एह होण जड़ियां एह होर मंगाई वेच लई जयां दे ने कि मैंना अफेर डिस्कास कीती होना ते ज़ी साथा मेडीकाल लांस्याम जो जोता वाल तुझेए मलाजमा दना पर साथी चाहँ ताबदा हाँ है पर जड़ा होर वी अरे दोत तन मंगा सी कि साथी जड़े स्कंड़ियां ऑदी एफडी कराहँ जब्हों की एफडी ता मसला ए ऐसी कई भी नाढ़ वादा इमांगते रहें जोड़ आठीम नियों नाढ़ वदा हमांगते ने ने हों जोड़ अद्ट मतावक जोड़ अपने युट्र ईजिस फर्फारसा व सब्वार एक टाम दो उद्टीन दिनने तेना के लुड़ी कारते ने देटिड़कें टाइबुरी कारतेरें टिर बार खंद पाठ्ठी ने ओ नगते दिल्वरें टिरोड़क तो टिर इनन्हां दी होना जड़ी माङँद स्वेरे सी ओ होर सी होन इनने हो प्रिव भिए मंस्दपाग हैं गाला कि जड़े सद्ञें घंड़ पांठी ने सद्ञे परवार्दा इससाने ओसानू अजय समय तॉरासमेंट कर रहे जदओं अधा keंटी अमसला चार रहा हैं इतना एकका सबना ब्लैक मेलिंगा कि जदओं अदर प्रौम्ग कमेडी दे जडे सद्विक्त करें पर रुज्य वेने ते एस टाम ते एजी घल करके शिरोवनी कमेटिनू ब्लैकमेल कर रहे ने पर मैं फेर भी एनानू ब्येंति कर दांगी साड़ा तुसी साड़े परवार्दे साओ ते जदवसी ता डिराल हर तरानास योग कर दें फिर ता अनुवी साननास योग करना चाह मानना वाला में परियावरण पर एक सेमिनार का योचन किया गया जिसका मुख्योदेश्य वातावरण को हरा भरा और शुद्ध रखने के लिए काम कर रही संस्थाओं को एक मंच पर एकत्रित करना था इस मौके पर अखिल भारतिये सहियोजक राकेश जैन विशेश पर जंगल लगाया गया है इस मौके पर राकेश जैन ने कहा कि हमारे देश में जितने पेड़ों की जरूरत है उतने पेड़ नहीं है और ना ही पीने योग्ये पानी पूर्न मत्रा में उपलब्ध है इसके इलावा कच्रे के कारण भी बहुत सारी परिशानियों का सामना क प्लास्टिक मुक्त अभ्यान और जल सरंक्षक जैसे मुद्दो पर गंभीर्ता से चर्चा भी की गए इस अफसर पर डायरेक्टर डॉक्टर मंगल सिंग किशनपुरी प्रमीन कुमार रजनीश रोडा परंवीर अनन हंसरा चौधरी संजीव शर्मा सुरजीत सिंग कंग सह अन्य लोग भी मौचूद रहें जंड्याला गुरू से हलचल के लिए अश्वनी शर्मा की रिपोर्ट जैन बोल रहा हूं जो परियावरन गतिविती का राश्टी सैसे हो जखूं आज परियावरन की सिति के बारे में जो गंभीर समस्चाइं खड़ी हो गई हैं जितनी मा जातों से निपटने के लिए हम तीन नारे लेकर चलते हैं पेड़ लगाओ पानी बचाओ पॉली थी नटाओ इसी विशे पर हम जंड्यागरन का काम चलाते हैं देश बर में इसी नाते आज यहां उपस्तित हूं मैं मनीश शर्मा हरे अबल पिजाब सुस्ता तो जिड़ा संजोजग दो यह ठारा तो जिन्हों संस्ता बढ़ी ते असी समिशे नों गर्भी इड़ता ना लिया कि जड़ा पोदार ओपन नहीं है जहां पोदे कटे जांदे हैं जालदा संकट है प्लास्टिक मुक्त भी कर प्लास्टिक जाले के दूबीर सबस्या है उस सारे समय दान दे ली उपरा है पर जाने जाने खुद व्यक्तिकत तोरते एक अमली अगे वदेगा आप सारे काम जाब हो भांगी वकी प्रयास नरंतर जारी रेंगी निर्सवार्त सेवा है अर्यावल-पजाब संसा खड़ी ह है लोग का देहत बीचिए बहुत शलगा जोगों प्राम है जावल पिजाब वलो असी अपनी सास फाउंडेशन वलों मी हर साल कोशिश कर दें कि बहुत बुटे लगाई है क्योंकि निजाब जोड़ा वह वह बहुत बड़े संग्ड जो लग रहा है पानी संग्ड जो अच्छी जानका दी सीगी और अच्छी प्रेणस होत शीगा किसान जीनी चीजाने इननके में सामना चाहिए और होर की जतन करने चाहिए पंजाब दे अंदर खासता और वैसे तब पुरी दुनिया विच जो ऐसोले पर्यावरंदा संकट आया वया है उसे लिए बच्चेया नू जागरूक करना एहर विद्यक संस्था दी जिम्मेदा करनाल मिलके आज दे सामिनार दा योजन कीता है जिस दे विच शिरी राकेश जैन जी जड़े ओल इंडिया लेवल दे उत्ते पर्यावरंदे बारे जागरूकता पैदा कर रहे ने उह हर्यावल पंजाब वलनों साड़े कॉलेज विच आये सी और उना ने बच्चेया नू पानी, जमीन और जंगल इना तिनना दे उत्ते जो संकट बन्या होया है उस दे बारे समनों जागरू करवाएं देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के जनम दिवस पर चलाई जा रहे कारे क्रम में अमरिसर के एक निजी कॉलेज में भाग लेने पहुंचे डक्टर राज कुमार वेर्का ने आप सरकार पर चुटकी लेते हुए कहा कि आप सरकार को कानून के बारे में कोई भी जानकरी नहीं है आम अदमी पार्टी देश हित में नहीं बलकि देश विरोधी पार्टी है वहीं जब पत्रकारो द्वारा ओप्रेशन लोटस पर सवाल पूछा गया तो डॉक्टर राजकुमार वेरका ने कहा कि आम आदमी पार्टी को कानून के बारे में किसी भी तरह की कोई भी जानकरी नहीं है उन्होंने कहा कि अगर आम आदमी पार्टी के सदस्यों या विधायकों में किसी बात को लेकर मतबेद है तो उन्हें अपने स्तर पर मीटिंगें करनी चाहिए ना कि विधान सबा का सहारा लेना चाहिए उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी गुजरात और हिमाचल में अपनी सरकार बनाने के सपने देख रही है लेकिन पहले उन्हें पंजाब में अपनी सरकार अच्छे तरीके से चलाने की जरूरत है आमरी सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट एक वाटर सेविंग दूपर पाणी बच्चत देख बंद अन्दर एक सामीनार दा जोजन किता जा रहा है और जोदेख सबंद वेच मैं आया है और ए सिवा पंदर्वाडा दे रूप देख पूरे देख देख मनाया जा रहा है और मैं मसूस करता है कि एदे नाल जिते पाल्टी दे लोगानों सेवा दे वे जुड़न दा जड़ाया ओएक मोका मिलेगा ओथे देश दे लोगानों जड़ाया ओर भी ग्यान होएगा कि दूसरे जिनने भी सरकार दे काम है उननों पूरा किता जाए पार्टी बीजेपी स्रकार दिखने चांदी और विशिये सतर जड़ाया गया सिगा उननों कि तरीके ना राद करा देता गया यार शड़ परे जनू कहें देना कि पले ना सेर आटा तेहिन कि दर संग पाटा पहली गल है ना उन्होंनों कोई जानकारी है ना कनून दी जानका सब्सक्राइब लोग अपलाई दे कमा वासे हुंदी है लोकां दे मुद्याली हुंदी है और पंजाब दी डिवेल्मेंट पंजाब दे लोकां वासे विदान सब्सक्राइब ना कि केसे नों गालां करनी है या तुसी बही तो अड़ी पाल्टी दे नंदर कोई भराब आ सब्सक्राइब लोग तंतर बारे उन्हों कोई जानकरी नहीं लोक तंतर चोना दा कोई विश्वास नहीं और हमेशा ही देश इतनी बलके देश विरुदी गलां कर दी रही है और आम आदमी पाल्टी दी विचार दरा है देश दे हाक जनी देश दे खिला है सेंट सोल्जर मैनेजमेंट एंड टेकनिकल इंस्टिचूट के चात्रों द्वारा दैनिक सवेरा अखबार की प्रिंटिंग प्रेस का दौरा किया गया जिसमें मीडिया विभाकी एचोडी जस्परित को और सहत बीस चात्र मौचोत रहे इस दौरे के दौरान चात्रों को अखबार की चपाई की कई तकनिकों के बारे में चानकरी प्राप्त हुई तो वहीं दैनिक सवेरा अखबार के स्टाफ सदस्यों ने चात्रों के सवालों का विस्तार पूर्वक जवाब दिया और उन्हें ब्लू प्रिंट अलुमीनियम प्लेट्स के बारे में भी बताया और उन्हें यह भी बताया कि केवल चार रंगों के माध्यम से अखबार पर कर दो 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 मा बंगला मुखी धाम नजदीक लम्मा पिंड चौंक हुश्यारपुर रोड पर स्थित गुलमोहर सिटी में धाम के संस्थापक एवं संचालक नवजीत भारतवाच की ध्यक्ष्टा में सब्ताहिक मा बंगला मुखी हवन यग्य करवाया गया जिसमें सबसे पहले ब्रामनों ने नवग्य पंचो पचार शोडशो पचार गौरी गनेश कुम पूजन मा बंगला मुखी जी के निमित माला जापकर मुख्य यजमान अमंदीप सिंख से सर परिवार पूजा अर्चना उपरांत हवन यग्य में आहूतियां डलवाई इस जक्य में उपस्तित मा भक्तो को आहूतियां डलवाने के बाद नवजीत भारतवाच ने उपस्तित मा भक्तो को कहा कि धरम ही मानव जीवन का मूल आधार है इसका हमें हर हाल में पालन करना चाहिए तो वहीं उन्होंने कहा कि अधर्मी व्यक्ति सर्वनाश की और जाता इस अफसर पर बावा खन्ना, रोहित बहल, राकेश प्रभाकर, एड़ोकेट राजकुमार, मोहित बहल, अशोक शर्मा, विक्रांथ शर्मा, गोपाल मालपानी, रागव चड़ा, समीर कपूर, अशुनी शर्मा, संजीव शर्मा, मुकेश चौधरी, संजीव सावरिया, मुन प्रिंस और प्रवीन सहित भारी संख्या में शर्दालू भी मौजोद रहे, वहीं आरती उपरांत प्रसाद रूपी लंगर भंडारे का भी आयोजन किया गया, जालंदर से हलचल के लिए सुरेंद्र बावा की रिपोर्ट अपने अरदास बेंदी किती है, हवन यकेश आहुतियां पाइनियां महामाई बगला मुखी जीदे नमित, मा एस सारे पकतां दा जड़ा शीरवाद अपना रखे और इना दे कारपरवारते सुक शांती दवे, इस दिन आलाल में दसना चन्ना कि हर सलाना एक कड़ी चावल अरदा लंगर लगाया जा रहा है, आप समुची श्रदालवान उकरवद प्रार्तना है कि पहुंच के सारे सरवद्दे पले दे लई, अपने अपने प्रित्ती पक्ष्टे निमित उत्थे हम आपा जड़ा लंगर लगा रहे हैं, आओ लंगर ग्रैन करो, इस दिन आलाल मे लगाया के उस तो बादो सारे संगत दे विच वित्रित कीते जानगे, आप सारे ने इस दे विच शामल होना है, इस दी लगातार तो नुकरवद प्रार्तना है, इस दे नालाल में दसना जन्ना की एस साल महारिशी वालमी की जीदी जड़ी शोबा यत्रा है, जनम दिवस ह नौ तरीक दा, नौ अक्तूबर दा, उस दे विच शबी तरीक, शबी स्तंबर दिन सोमवारनू, श्री वालमी क आश्रम शक्ती नगर, दे विच एक विशाल मा बगला मुखी जी देन में तहवन यके दा अज़िन कीता जारिया है, एस साल दी सेवा, मा बगला मुखी ताम दे सिवादारनों है, समू सिवादारने ता पहुंचना ही पहुंचना है, समू जड़े पगजन है, वो भी श्री वालमीक आश्रम शक्ती नगर पहुंच के महा माईदा अशीरबाद प्रापत करो, हवन यके दे विच आहुदिया डालो, और इस दे नालनाल में दसना जन् पित्र पक्ष के उपलक्ष में पित्रों के उधार ही तू, नारायन सेवा समिती अवमन नारायन संकीरतन महिला मंडल की और से श्री कृष्ण मुरारी मंदिर गोपाल नगर में करवाई जा रहे श्री मद भागवत कथा ज्यान यग्ये के छटे देन श्री काशी धरम पीधा दिश्वर जगत गुरू शंकराचारे स्वामी नारायन नंदतीत महराच ने उपस्तित संगत को कहा कि श्री मद भागवत अचार विभार में लाना चाहिए तबी हम भगवान के सच्चे भक्त कहलाएंगे इस अफसर पर विधायक रमन अरोडा मदान काड से गौरम मदान उद्योगपती राजेंदर शर्मा ने विशेश रूप से शामिल होकर आशिरवात प्राप्त किया इस अफसर पर भगवान अजे मलहोत्रा हरेकांचा अशोक महरा धर्मेंद्र संजे चड़ा पंडित माया राम राजेंदर शर्मा श्री कृष्ण मुरारी मंदिर परमंदक कमेटी के परधान चमनलाल कोच्चर महा सच्चिव उमा महिश्वर कैश्यर नरेश राचन अश्वनी भारत्वाच अश्वनी शर्मा धूपवाले दीपक कुमार आदित्य कुमार जीवन शर्मा रोशनलाल बीपी सिंग राहुल शर्मा सहत असंख्य गुरु भक्त भी मौजूत रहे जालंदर से हल्चल के लिए सुदेश भगत की रिपोर्ट अब लुए जो धर्म का दोले हैं किनी से हमारा स्राव चाहत आदो अब धर्म की अधर्म को नाश्च ज़ाए जब ऐसे महांसन है हमारा उथार करने के इस धरा पर अपने कुम्तबों की वड़ी अपार में पहुती है तब ही ऐसे महासंद हमारी सुमाज में आपने आज जलंधन आपने पर और सारी समय को अपना शीरवा देने के मैं अपराज़ी प्रपोडी पुर्णाम करता हूं और आज़ा करता हूं कि इसी तरह ही हमारी जलंधन पर आपने पर बावज़ी बनाया थे क्योंकि यह जो जलंधन के लोगे बहुत ही फाजिक प्रपोड़ी है और बहुत भूले हैं बहुत भूले हैं यह सब्सक्तों अपना मांगा है जैसे आपने आदा आदा कि सारे घ्रमों का सब्सक्रार करना चाहिए यह लोगसरी फ्रमों का सब्सक्रार करने वहें किसी में इसलिए रैट गऴे को कहता हूं कि आप समय है अपने आपनी दियरों को अपने इन फिर्प कराणा चैसे कि और लीच मे championship हुआ días वालो धन एम आर मेरा खlight कि प्राम आरिए ठरीक संदिक वालो प्राइश काब गार शब्रुटसे लुडआ déjà चे कि पर दो वालो तर ख Disease trying आर शाम खाला हुआ यह जए झिछ प्राम जडिए कि आर पीिग कि पड़मो framework अखिल भारतिय दुर्गा सैना संगठन की और से मंगला मुखी जी का सबताहिक महायग्य प्राचीन शिव मंदिक दमोरियापुल में किया गया जिसमें संगठन के पुरोहित पंडित चक्र प्रसाद जोशी ने वैदिक मंत्रों का उचारन कर यग्य में उपस्थत मा भक्तों से महायग्य में आहूतियां डलवाई इस महायग्य में अखिल भारतिय दुर्गा सैना संगठन के वैबब शर्मा, अमित गुप्ता, पियूश जैन, मोहित जैन, डॉक्टर मुकेश, कुमार सहित, असंके बगजन मौजूद रहे जालंदर से हल्चल के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट हरीम, स्वाहाँ और अब अन्त में हल्चल की कतिविदियों पर एक नजर फिर से अम्रिसर दिहात पुलिस ने सीमा वर्ती शेत्रों में चोरी की लगजरी गाड़ियां बेचने वाले चार लोगों को किया काबू 15 लगजरी गाड़ियां की बरामत बठिंडा के सिवल अस्पताल स्थित नशा चोड़ाओ केंद्र से छे मरीज हुए फरा प्रशाशन ने पुलिस में दर्ज करवाई रिपोर्ट बठिंडा नगर निगम ने दुकानों का किराया वर्तेक्स ना देने वालों पर कसा शिकंजा दो दुकानों को किया सी इसके साथ ही अब तक की गतिविदिया समाथ होती है और ताजा चानकारी के लिए देखते रहे हल चल